युगो युगो से जल रहा है में, ग्रहे नक्षत्रों का सब है खेव, म्रम्माण में ग्रहे रोज बदलते हैं अपनी चाथ, आए जाते हैं आज कौन सी राशी हो की माला माला जै शनी देव, प्रिय भक्तनों, मैं स्वामी राजशी, शनी पीठ मंदिर, इस्ट पटेन लगर, नई दिल्ली से, आज आपके समक्ष, आज का राशी कल बताने के लिए उपस्तित हुआ हूँ आपको जानकर हार्दिक प्रसंता होगी कि मैं दस वर्ष की आयू से ही अपने पोजने पिताशरी, गुरू रजी शिशी जी के निर्देशन में आस्टोलोजी, नियूमरोलोजी और धर्म घंतों का अध्यान कर रहा हूँ तो कैसे रहेंगे आज आपके सितारे, कैसा रहेगा आज आपका दिन, क्या करें, क्या ना करें, किन चीजों से आज आपको साफ्राम रेना है, जानने के लिए आखिर तक देखते रहे हैं, आज का ज्राशी पन आज 14 फेबरी 2020 दिन शुक्रवार, फागुन मास का कृष्ण पक्स चल रहा है, और आज 6 तिति शाम 6 बच के 21 मिनट तक रहेगी, और उसके पश्चात सब्तमी तिति लग जाएगी आज अभीजीत मूरत दुपेर 12 बच के 11 मिनट से लेकर 12 बच के 57 मिनट तक रहेगा, इस दोरान किसी भी शुपकारे की शुरुआत करने से आप को उसमें सफलता प्राप्त होगी आज राहुकाल दुपेर 11 बच के 6 मिनट से लेकर दुपेर 12 बच के 34 मिनट तक रहेगा इस दोरान किसी बिशुप कारे को करने से आप सबी लोग परहिस करें आप से पहले पाएं और हमारी इन वीडियो को लाइक करें और अपने परिवार के सदस्यों के साथ और अपने दोस्तों के साथ इन वीडियो को शेयर करें आईए आप जानते हैं कि व्रिश्चिक यानि कि स्कॉर्पियो राशी वाले जातकों का आज का दिन कैसा बीतेगा चात्रों के विद्या अधनकाल में आज कोई भी बादा नहीं आ पाएगी और आज वे अपनी पूरी एक आगरता के साथ अपनी पढ़ाय में रोची ले पाएंगे जिससे आज चात्रों को अपने परेशन का पूर्ण फल प्राक्त होगा और वे डिफिकल्ड कॉंचर्प्स भी समझ पाने में सफल होंगे प्रिये भख्यणों, यदि आप अपने जीवन में किसी भी समस्या का सामना कर रहे हैं तो आप तुरंट ही स्क्रीन पर दियोए नमबरों पर हमें संपर्ट करके गुरू रणी शशीजी से या गुरुमा रुक्मणी से या मुझ से वीडियो कंसल्टेशन या फोन कॉल कंसल्टेशन के माध्यम से अपनी समस्या के लिए उपायों को प्राफ्ट कर सकते हैं निश्चित तोर पर हम से कंसल्ट करने के लिए आपको एक छूटी सी फीस देनी होगी जिसका उपैोड हमारे द्वारा समय समय पर यग्णियों, महा यग्यों के आयोजन करने में हर मंगलवार और हर सनिवार को प्रसाज वितरं करने में और लड़कियों को फ्री कंप्यूटर एड्यूकेशन प्रदान करने में उपयोग में आती हैं नौजवान यूवकों और युवतियों का यदि विद्याद्यांकाल पूरा हो गया है तो आज उनके घरवाले उनकी शादी की बात आगे बढ़ा सकते हैं आज गैस, बधजमी या पेट के अन्य विकारों के कारण आपका स्वास्ते बिगव सकता है जिससे आज आपका मन अपने कारण में नहीं लग पाएगा और आपकी एफिशेंसी भी आज अफेक्ट होगी आज बैंक में कारण लोगों के लिए आज का दिन खास है आज आज आपको अपने प्रमोशन की खबर प्राप्त हो सकती है या आज आपको कोई बोनस या इंक्रिमेंट में मिल सकता है यदि आप बैंक में नौकरी के लिए अप्लाइ करना चाह रहे हैं तो इसके लिए भी आज का दिन शुब है आज आयाशी करना युफको को भारी पर सकता है और आज इससे उनके परिवार के मान सम्मान को ठेज भी पहुँच सकती है आज अपनी माताजी से किसी बात पर मुलमटाब होने पर आप उन्हें लोटकर जवाब ना दे अन्यता आप भागे हीन हो जाएंगे विरिश्चिक राशी वालों अगर आपके पास अपनी कार नहीं है और आप अपने सपनों की कार जल से जग खरीदना चाते हैं तो आपको अपने हाथ में एक मंतर से प्राण परतिष्टित नीलम की अंगूठी अवश्य ही धारण करने चाते हैं यदि आप स्वयम गुरु रज्वी शिशी द्वारा अभी मंतर अंगूठियों को प्राप्त करना चाते हैं तो आप अभी ही स्क्रीन पर दिवे नंबरों पर हमें संपर कर सकते हैं किसी भी रज्वनों की अंगूठी को खरीदने से पूर्व आपको अपनी कुंडली का अध्यर किसी योग के अस्ट्रोलाजर द्वारा अवश्य ही करवा लेना चाहिए और यदि आप हम से जोतिश परावर्श लेना चाते हैं तो आप हमें संपर कर सकते हैं अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो चमतकारी उपाय जिसे करने से यदि आपके कारियों में बार बार बादाएं आती हैं या आपके धन प्राप्ती में देरी हो रही हैं तो आपको आज इस उपाय को निश्यत तोड़ पर करना चाहिए उपाय के अनुसार जिसी सिद्ध हनुआन मंदिर में जाएं और अपने साथ एक नारियल लेकर जाएं मंदिर में हनुआन जी की प्रतिमा के सामने नारियल को अपने सिर्पर साथ बार फेर ने इसके बाद आप हनुआन चालीस अगर जब करते रहें सिर्ग पर फेरने के बाद नारियल हनुमान जी के सामने फोर दिन इस उपाई को करने से यदि आज आज आप कोई इंपोर्टेंट कारे करने जा रहे हैं तो निस चित तोर पर आपको उस कारे में सफलता प्राक्त होगी आज काप का राशी फर देखते हुए मैं आपको चार स्कार देता हूँ हलो फ्रेंट मेरा नाम सुपरतो है मैं कलकत्त का रहने वाला हूँ और काम कप सिलचले में मैं रहता हूँ गवाटी में तो मैं तो पहले पूरा जीरो हो के रखा था मेरा नाही कुछ काम बन रहा था मैं बहुत टिपिटिशन में चला गया था तो मैं यूट्यूब देखता था तो एक दिन ऐसे सावच करते करते गुरुमा को मैं देखा और हाथ वाथ में उनसे कॉंटक किया तो उन्होंने हमको बोला कि ऐसे दूपए करना पड़ेगा तो मैं अभी अच्छा से लैब जी पड़ा हूँ मैंना कम भी अक्षे से सही चल रहा है कोई टेंस नहीं है और मैं आप लोग को भी रिक्वेश्ट करता हूँ आप लोग का कोई भी प्रूलिम है तो आप लोग अराम से अच्छा कर सकते ता आप एक बार कम से कम गुरुमा या गुरु उजी से आप संपर कर लिजे उसको बद्देखिए आपका रस्त आपने आप खोल जाएगा और आप आगे बढ़ते चला जाएंगे जैसाने देप थैंकियो गुरुमा थैंकियो गुरुमा हमारे वीदों पुरानों धर्म ग्रंथों और योत्य शास्त्रों पर आप ठीक दिरें